है, उसी समय में होने वाला या रहने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द है। उसी समय में होने वाला या रहने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा समसामयिक, ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर दो है, दिए गए शब्द का विलोम चुने। आपको अपेक्षा का विलोम बताना है कि अपेक्षा का विलोम क्या होगा। तो अपेक्षा का विलोम है ऑप्शन ए उपेक्षा। क्वेश्चन नंबर तीन है, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। संसार की प्राचीन भाषा में संस्कृत प्राचीनतम भाषा मानी जाती है। तो इसमें बताना है कि किस भाग में त्रुटि है। तो त्रुटि है भाग सी में। संसार की प्राचीन भाषाओं, भाषा की जगह आएगा भाषाओं। संसार की प्राचीन भाषाओं में संस्कृत प्राचीनतम भाषा मानी जाती है। इस तरह वाक्य शुद्ध होगा। क्वेश्चन चार है, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रस्तावित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। न जाने क्यों तुम बेफजूल की बातों पर बहस कर लेते हो। तो इसमें आपको रेखांकित रेखांकित जी बताना है कि शब्द का प्रयोग करेंगे जिससे कि वाक्य शुद्ध होगा। रेखांकित की जगह बताना है किस शब्द का प्रयोग करेंगे जिससे कि वाक्य शुद्ध होगा। तो इसमें आएगा ऑप्शन ए, न जाने क्यों तुम फिजूल की बातों पर बहस कर लेते हो। क्वेश्चन पाँच है, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। शत्रु पर गोले और तोपों से आक्रमण कर दिया गया या कोई त्रुटि नहीं है। तो त्रुटि है ऑप्शन डी में। इसमें आएगा शत्रु पर गोलों और तोपों से आक्रमण कर दिया है। क्वेश्चन छः है, दिए गए शब्द का समानार्थी शब्द चुने। आपको झगड़ा का समानार्थी बताना है कि झगड़ा का समानार्थी क्या होगा। तो झगड़ा का समानार्थी है द्वंद्व, ऑप्शन बी। क्वेश्चन सात है, युद्ध की युद्ध करने की प्रबल इच्छा इस वाक्यांश के लिए एक सार्थक शब्द दीजिए। युद्ध करने की प्रबल इच्छा इस वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा युयुत्सा, ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर आठ है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। आपको हस्तांतरित की सही वर्तनी बतानी है कि हस्तांतरित की सही वर्तनी कौन सी है। तो इसकी सही वर्तनी है ऑप्शन ए की। क्वेश्चन नंबर नौ है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। आपको निरामिष का निरामिष की सही वर्तनी बतानी है कि निरामिष की सही वर्तनी कौन सी है।
तो निरामिष की सही वर्तनी है ऑप्शन ए की। क्वेश्चन दस है, इसमें आपको खाली स्थान भरना है। राम ने रावण का डैश किया, तो इसमें आएगा राम ने रावण का वध किया, ऑप्शन ए। क्वेश्चन ग्यारह है, इसमें भी आपको खाली स्थान भरना है। डैश के लिए पौष्टिक भोजन आवश्यक है। ऑप्शन है स्वास्थ्य, जीवंतता, बीमारी या अस्वास्थ्य। तो इसमें आएगा स्वास्थ्य के लिए पौष्टिक भोजन आवश्यक है, ऑप्शन ए। क्वेश्चन बारह है, आपको हिरन का पर्यायवाची बताना है कि हिरन का समानार्थी क्या होगा। तो हिरन का समानार्थी है मृग, ऑप्शन डी। क्वेश्चन तेरह है, जो पढ़ा न जा सके वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। जो पढ़ा न जा सके वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा अपठनीय, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। यह बात तुम लोगों के ऊपर निर्भर है। तो इसमें आपको रेखांकित की जगह बताना है किस शब्द का प्रयोग करेंगे जिससे कि वाक्य शुद्ध होगा। तो इसमें आएगा यह बात तुम लोगों पर निर्भर है, ऑप्शन ए। क्वेश्चन पंद्रह है, उस विकल्प का चयन करें जो निम्न मुहावरे का सही अर्थ व्यक्त करता है। फूल झड़ना। फूल झड़ना मुहावरे का अर्थ बताना है कि फूल झड़ना मुहावरे का अर्थ क्या होगा। तो फूल झड़ना मुहावरे का अर्थ है प्रिय वचन बोलना, ऑप्शन ए। क्वेश्चन सोलह है, इसमें भी आपको मुहावरा बताना है हथेली पर सरसों उगाना। आपको बताना है कि हथेली पर सरसों उगाना इस मुहावरे का अर्थ क्या होगा। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, असंभव काम को संभव करना। क्वेश्चन सत्रह है, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। हम दसवीं कक्षा के छात्र आपको निवेदन करते हैं। तो इसमें आपको रेखांकित की जगह बताना है किस शब्द का प्रयोग करेंगे। तो इसमें आएगा आपसे। हम दसवीं कक्षा के छात्र आपसे निवेदन करते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। मैंने अपने मित्र के नाम पर, मैंने अपने मित्र के नाम क्लर्क को एक पत्र लिखाया, या कोई त्रुटि नहीं है।
त्रुटि है भाग दो में, को की जगह आएगा से। मैंने अपने मित्र के नाम से, मैंने अपने मित्र के नाम क्लर्क से एक पत्र लिखाया। क्वेश्चन उन्नीस है, विलोम शब्दों का सही युग्म निम्न से कौन सा है? इनमें से बताना कि कौन सा विलोम युग्म सही है। तो सही है ऑप्शन सी, आस्तिक का विलोम होता है नास्तिक, और सभी ये पर्यायवाची हैं एक दूसरे के। और लास्ट क्वेश्चन है जिसका जवाब आपको देना है।